Welcome to Tuesday technical talk. Tuesday technical talk में आपका स्वागत है और मेरे पास आपके लिए है एक बुरी खबर, एक अच्छी खबर। पहले बुरी खबर दे देता हूं कि मैं ये ट्यूसडे को बाहर गया हूं, मेरी फ्लाइट है यूएस में, ताकि मैं लाइव रिकॉर्ड नहीं कर सकता हूं, ना ही मार्केट अपडेट दे सकता हूं। बट अच्छी खबर यह है कि मैंने अपना जो बेस्ट Tuesday Technical Talk है वो है Exit Strategy पे। सभी जगह, सभी को एग्जिट में प्रॉब्लम होता है कि मैं कहां एग्जिट करूं, तो आपका कई, कौन से कौन से तरह के Exit Strategies होते हैं उसका जो वीडियो है मैं यहां पे लगा रहा हूं। और दूसरी एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि एनीबडी कैन ट्रेड आ रहा है और सारे टिकट्स पर 50% ऑफ चल रहा है अभी 24 तारीख तक, तो आप अपनी एबीसीडी की टिकट भी ऑल्सो बुक कर ले और मुझे मिले लाइव इवेंट में जो है 5, 6 और 7 मई को। So watch out this video on exit strategy and comment below which is the best exit strategy you are following and let me know. I will be back with next video on next Tuesday. Thank you so much. Good luck and good trading. Enjoy the video. Tuesday technical talk में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है Exit Strategy और ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है एज अ trader, क्योंकि एंट्री कोई भी कर लेता है लेकिन एग्जिट के टाइम पे वो थोड़ा सा डर जाता है, समझता नहीं है, कंफ्यूज हो जाता है, राइट। मैं खुद भी इतना कंफ्यूज होता था, बट हमने एक बार डिफाइन कर लिया कि कौन से कौन से तरह के Exit Strategies है, मैं कौन से तरह का trader हूं, ये ट्रेड मैं जो ले रहा हूं वो कौन सा ट्रेड है, शॉर्ट टर्म है, मीडियम टर्म है, लॉन्ग टर्म है, इसमें मैं कौन सी Exit Strategy यूज करूंगा। अगर वो आपको क्लियर हो जाएगा तो आपका trading बहुत ही अच्छा हो सकता है। तो चलिए देखते हैं कि Exit Strategies कौन से कौन से तरह की होती है और आपको पता चलेगा कि आपको कोई भी एक यूज करना है या दो तीन को मिक्स करके भी यूज करना है, कौन से टाइम पे कौन सी Exit Strategy यूज करनी चाहिए। तो चलिए देखते हैं, आज का इंपॉर्टेंट वीडियो है। मैं चाहता हूं ये, आ, ये जो हिंदी चैनल है हमारा स्टार trader, वो अभी 1 लाख, अ, अ, सब्सक्राइबर्स को क्रॉस कर रहा है, तो मैं चाहता हूं कि आप इसको और भी बढ़ावा दें और मैं और हिंदी कंटेंट प्रोड्यूस करता रहूं। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट जो भी करना चाहो करें, ताकि मैं आपको और वैल्यू दे सकूं, राइट। सो चलिए देखते हैं फर्स्ट Exit Strategies में सबसे पहले होता है Initial Stop Loss. मैं हर एक स्ट्रैटेजी, हर एक, अ, Exit Strategy को आपको डिटेल में, अ, समझाऊंगा। So one is initial stop loss, मतलब जब आप ट्रेड लेते हो तो क्या स्टॉप लॉस होता है। फिर Trailing Stop Loss, ये Trailing Stop Loss कब आएगा, जब आप प्रॉफिट में जा रहे हो तो मैं उसको ट्रेल कर रहा हूं। फिर मैं यूज करूंगा Time Stop Loss. ये Time Stop Loss कभी-कभी बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि कभी-कभी हम ट्रेड लेते हैं और कुछ होता नहीं है, ट्रेड मार्केट साइडवेज जा रहा है या स्टॉक साइडवेज जा रहा है, और स्पेशली अगर आप ऑप्शन ट्रेड कर रहे हो तो आपका, आपका कॉल पुट, कॉल पुट का प्रीमियम भी नीचे जा रहा है। So you need to have a time stop loss on certain cases. You need to have an event based stop loss. Event मतलब कुछ बड़ा रिजल्ट है, इलेक्शन है, आ, कुछ बड़ा अनाउंसमेंट है, फेड मीटिंग है, और उस टाइम पे कुछ, कुछ भी हो सकता है, तो उस टाइम पे हमको एक लेना पड़ेगा। Monetary Exit, मॉनेटरी मतलब सिंपल है, मेरे को इतना पैसा मिला मैं निकलता हूँ। वो कैसे करते हैं मैं एक एक को एक्सप्लेन करूंगा।
And last is psychological stop loss. So ये सारे uh, तरह के Stop Loss या Exit Strategies हो सकती है। चलिए देखते हैं, पहला वाला जो है वो है Initial Stop Loss. इनिशियल मतलब मैं जब ट्रेड लेता हूं वो मेरा Stop Loss क्या होगा। तो यूजुअली हम देखते हैं कि समझो हमने ट्रेड लिया 40 के सपोर्ट पे, ये एक एग्जाम्पल है, आप 40 के सपोर्ट पे लो, मतलब 40 मतलब of course I understand that you understand what is it 40। RSI, RSI के 40 के सपोर्ट पे बुलिश कैंडल बना, आपने एंट्री लिया, अ, उसके ऊपर और नीचे Stop Loss जो रखा है, मतलब जो आपका ट्रेड लेने का जो कारण है वो कारण निकल जाए, वो आपका Initial Stop Loss. मेरा ट्रेड लेने का कारण है कि ये कैंडल बुलिश है और 40 पे सपोर्ट है। अब ये कैंडल का लो टूट जाए या 40 टूट जाए तो मेरा Initial Stop Loss मतलब मेरा Stop Loss ट्रिगर होना चाहिए। अब ये एक बार मुझे पता चल गया मेरा बाय किधर है, मतलब मेरा एंट्री किधर है और मेरा Stop Loss किधर है, तो उस बेसिस पे मैं डिसाइड कर सकता हूं कि मैं कितने शेयर्स ले सकता हूं, कितने लॉट्स ले सकता हूं, कितनी क्वांटिटी ले सकता हूं। अगर ये समझो होता है 10 रुपए का थिंग, 10 रुपए का Stop Loss है, ये समझो 500 रुपए है और ये 490 रुपए है, मतलब आपको 10 रुपए का Stop Loss है और आपका लिमिट है 10,000 का लॉस करने का, तो आप कितने शेयर्स खरीदोगे? 1000 शेयर, राइट। वैसे कैलकुलेशन होता है, बैकवर्ड इंटीग्रेशन बोल सकते हैं हम लोग कि ये दोनों पता चल गया, उसके बाद मुझे पता चलेगा कि मुझे कितने शेयर्स खरीदने चाहिए ताकि मुझे ज्यादा लॉस नहीं हो अगर मेरा Stop Loss ट्रिगर हुआ तो, right. So this is called initial stop loss, the reason for your entry. आपका रीजन ये है तो ये Stop Loss है। आपका रीजन ब्रेकआउट है समझो, तो ब्रेकआउट के नीचे चला गया तो Stop Loss हो जाएगा। आपका रीजन डाइवर्जेंस है तो डाइवर्जेंस निकल गया तो Stop Loss हो जाएगा। आपका रीजन बुलिश कैंडलस्टिक है और कैंडलस्टिक फेल हो गया तो Stop Loss हो जाएगा। That's called initial stop loss, right. And then it goes up. Now that's where we see that, let's say this is the actual example where we buy, put a stop loss, and then the trade goes up, right? So that's my simple trade, 40 के support पे. Then we look at another entry और Initial Stop Loss, क्योंकि आपने ब्रेकआउट के ऊपर, अ, शॉर्ट कर रहे हैं, मतलब 60 के रेजिस्टेंस पे शॉर्ट कर रहे हो क्योंकि ये रेजिस्टेंस है और उसके ऊपर Stop Loss लगेगा। That's a short trade initial stop loss, और नीचे की तरफ जाएगा तो आप प्रॉफिट करोगे, राइट। सो लॉन्ग और शॉर्ट कुछ भी करो, Initial Stop Loss पहले जानना बहुत जरूरी है। सबसे बड़ी गलती लोग क्या करते हैं, मैंने भी बहुत बार की है, बहुत सालों तक की है, उसमें बहुत नुकसान हुआ है कि हम पहले ट्रेड ले लेते हैं, अरे ले लेना अभी देखते हैं बाद में चलेगा, दोपहर के बाद देखते हैं या 2 बजे 2 दिन के बाद देखते हैं। मतलब जब ट्रेड ले रहे हो अगर आपने उस मोमेंट पे Stop Loss नहीं डिसाइड किया तो आप समझ लो कि आप परेशानी में आने वाले हो, राइट। ट्रेड लेने के पहले मुझे मालूम होना चाहिए कि मेरे को यहाँ पे लॉस कितने का होने वाला है, मैं किसके नीचे एग्जिट करूंगा। आपने छोड़ दिया कि बाद में देखते हैं, कल सोचते हैं तो वो ट्रेड गलत होने वाला है, फिर आपको उसमें तकलीफ होगी, राइट। सो ये, ये हो गया stop loss, initial stop loss, जैसे यहाँ पे शॉर्ट हो रहा है, ऊपर का स्टॉप लॉस है, नीचे की तरफ टारगेट अचीव होता है, right. So that's your stop loss. Now comes the second point which is trailing stop loss. ये हमारा फेवरेट स्टॉप लॉस है क्योंकि यहाँ पे हम पैसा बना रहे हैं, right. We are already making money, so we want to protect the money. हम लोग को पैसे को बचाना है, प्रॉफिट हो रहा है उसको कैसे बचाते हैं, Trailing Stop Loss. जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगा स्टॉप लॉस ऊपर ऊपर जाते जाएगा। अब उसके बहुत सारे तरीके हैं, मैं एक सिंपल तरीका आपको बता दूं। जैसे समझो यहाँ पे बाय किया मैंने, Initial Stop Loss तो लगा ही दिया, अब मार्केट ऊपर जा रहा है तो मैंने एक कैंडल के नीचे लो बना दिया, तो ये मेरा Trailing Stop Loss हो गया। फिर और ऊपर गया तो मैंने Trailing Stop Loss 2 कर दिया, और ऊपर कर दिया, फिर और ऊपर कर दिया। सो कैंडल बाय कैंडल भी कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे दिखाया। आप उसको मूविंग एवरेज से भी कर सकते हैं, मूविंग एवरेज अपने आप ऊपर जाएगा। आप उसको 3 डे लो, 3 बार लो से भी कर सकते हो, जैसे आपको चाहिए। आप परसेंटेज भी कर सकते हो कि ऊपर से 10% या 3% नीचे आया या 2% नीचे आया, ऊपर से 100 रुपया नीचे आया तो मैं निकल जाऊंगा, right. That way you can do it. And then somewhere that fourth ये स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया। सो आपने धीरे धीरे ट्रेड करके आपका जो प्रॉफिट है उसको प्रोटेक्ट कर रहे हो और यहाँ पे आपने एग्जिट किया। तो that's called Trailing Stop Loss. और ये जनरली जब आप बड़ा ट्रेड करते हो, बड़ा पोजीशन बनाते हो, तभी बहुत ज़रूरी होता है। कभी-कभी बहुत बड़े प्रॉफिट, आपने अभी मैंने रिसेंटली एक वीडियो किया था, अ, बैंक निफ्टी का, अ, forty seven lakh fifty, अ, four, forty seven lakh thousand, वो आप देखो वो वीडियो, उसमें आपको समझेगा कि मैंने कैसे ट्रेड को बढ़ाया। और मेरा उसमें एक तो मैंने, अ, पहले Initial Stop Loss, फिर Trailing Stop Loss, फिर मैंने Monetary Exit कर दिया। मॉनेटरी में दिखाऊंगा क्या है। अगर मैं 2 दिन और रुकता था तो शायद और 50 लाख बन सकते थे, क्योंकि उसके बाद और 1200 पॉइंट बैंक निफ्टी बढ़ गया। बट मैंने पहले से डिसाइड किया था कि ये मुझे एग्जिट करना है मॉनेटरी के हिसाब से। बट that's where, सो मेरे जो भी ट्रेड वीडियोस है ना, आप उसको देखोगे ना, बहुत सारे हैं, 7 फिगर 8 फिगर, उसमें, अ, कैसे एंट्री किया, एग्जिट किया, Trailing Stop Loss किया, वो सब आपको देखने को मिलेगा, right. So let's see, here we have a breakout. यहाँ पे आपने एंट्री किया, Initial Stop Loss जो ब्रेकआउट कैंडल है उसका लो है, Initial Stop Loss, फिर आगे गया तो Trailing Stop Loss 1, Trailing Stop Loss 2, Trailing Stop Loss 3 और फिर trigger, right. So that's the stop loss mechanism called Trailing Stop Loss. Then we see the short side of it. Short में भी Trailing Stop Loss हो सकता है, Initial Stop Loss, फिर Trailing Stop Loss 1 2 3 और फाइनली वहां पे ट्रिगर हो जाता है। सो, दोनों जगह पे लॉन्ग हो या शॉर्ट हो, once you are making money you should use Trailing Stop Loss. आपको Trailing Stop Loss यूज करना चाहिए, राइट। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट वाला, अ, और एक trend line break, short 1 2 3 और यहाँ पे ट्रिगर हो जाएगा, राइट। अब Trailing Stop Loss में एक प्रॉब्लम ये होगा कि आपको कभी भी लोएस्ट भाव नहीं मिलेगा, क्योंकि वो that's not where you know it's going to go up, right. थोड़ा सा प्रॉफिट कम हो जाएगा, लेकिन इतना प्रॉफिट आपको मिला। So that's part of Trailing Stop Loss.
Right, that's another one, one two three four and triggered. Now comes the next one called time based stop loss. Time based stop loss क्या है कि अगर आप ये आपको ज़्यादातर <clears throat> मैं, मैं समझता हूँ कि अगर आप शॉर्ट टर्म trading करते हो, swing trading करते हो, जो भी शॉर्टर रेंज के है उसमें आपके पास टाइम कम होता है, स्पेशली ऑप्शन trading करते हो या इंट्राडे trading करते हो, तो आपको एक टाइम होना चाहिए कि इसके बाद मैं निकल जाऊंगा अगर मार्केट Stop Loss भी नहीं हुआ और टारगेट भी नहीं हुआ और प्रॉफिट भी नहीं हुआ, क्योंकि वो टाइम वेस्ट हो रहा है अपना, राइट। Stock market में पैसा बनाना is important, but at the same time you have to optimize return. Optimize मतलब जितना ज्यादा हो सके, और अगर ये दस दिन तक पंद्रह दिन तक चल नहीं रहा है तो सामने मेरा दूसरा अपॉर्चुनिटी मिस हो रहा है, मेरा कैपिटल भी ब्लॉक है, मेरा माइंड भी ब्लॉक है और मार्केट में कुछ हो नहीं रहा है, राइट। अपने को ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे आता नहीं है my students, because we follow simple momentum trading which is RSI. अगर आरएसआई सिक्सटी के ऊपर है तो ही ट्रेड करेंगे, अगर सिक्सटी के ऊपर है तो वो ऑटोमेटिकली मोमेंटम में रहता ही है। अब फोर्टी सिक्सटी के बीच में ट्रेड करोगे तभी जाके आपको लगेगा कि हाँ मेरे को Time Stop Loss use करना पड़ेगा, क्योंकि वो ब्रेकआउट होगा नहीं होगा, साइडवेज चल रहा है, तो that's where you need to use. And specially अगर आप ऑप्शन ट्रेड करते हो तो Time Stop Loss बिल्कुल जरूरी है। सो you should, because आपका ऑप्शन का प्रीमियम कम हो रहा है, वो भी ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो, राइट। तो time based stop loss is generally मैं मेरे हिसाब से मैं जो करता हूँ is between five to seven candles. अगर आप आवरली पे कर रहे हो और पाँच छह घंटे तक कुछ नहीं हुआ तो एग्जिट। swing trading कर रहा हूँ, डेली चार्ट पे कर रहा हूँ, पाँच छह दिन तक कुछ नहीं हुआ तो एग्जिट। Positional trading कर रहा हूँ और पाँच छह हफ्ते तक कुछ नहीं हुआ तो एग्जिट। वैसे that's the standard benchmark for me, आपका एक दो पीछे आगे पीछे भी हो सकता है। So that's my time stop loss. जैसे यहाँ पे दिख रहा है आपको साइड, ये मैंने लॉन्ग किया यहाँ से फोर्टी सपोर्ट पे, पाँच छह दिन तक कुछ नहीं हुआ, वापस नीचे आ गया, फिर से वापस फोर्टी सपोर्ट पे पाँच छह दिन तक कुछ नहीं हुआ, नीचे आ गया। So it's not working well, so let's not waste our time on such stocks, right. Next one more example, goes on forever. Like कभी कभी ऐसा फ्रस्ट्रेट हो जाता है, ये चलता ही नहीं है, चलता ही नहीं है। और ऐसा भी होगा कि आपने Time Stop Loss किया और बाद में चलेगा, that's okay, you stick to the rules. As I always say, focus on the process, not on the profit, right. So now says event based stop loss. Event based क्या होता है, मतलब मार्केट में मेजर इवेंट्स, माइनर इवेंट्स होते हैं। अब उस टाइम पे समझो आपका बड़ा पोजीशन है और आपको कल मालूम है कि इलेक्शन का रिजल्ट आने वाला है। अभी इलेक्शन साल पांच साल में एक बार होता है, बट जनरली बजट है, फिर क्वार्टरली रिजल्ट्स है और फेडरल मीटिंग्स है, कुछ अनाउंसमेंट है। अभी रिसेंटली तो लॉकडाउन के अनाउंसमेंट बहुत होते रहते हैं, तो वो हिसाब से if you are event पे आ रहे हो और आपका कुछ पोजीशन है तो वो अफेक्ट कर सकता है। या तो आप उसको निकाल दो पोजीशन को, या तो आप उसको ऑप्शन से हेज कर लो, right. So let's talk about major versus minor event. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये हमारे ऑप्शन स्ट्रेटजीज में भी काम आता है, हमारे ऑप्शन मास्टरी प्रोग्राम में भी। So we talk about budget is a मेजर जो इवेंट्स बहुत रेयरली होते हैं वो मेजर इवेंट्स हो गए, मतलब साल में एक ही बार होता है बजट, इलेक्शन पाँच साल में एक होता है, global events like Brexit, Covid, ये सब बार बार नहीं होते, लेकिन उस टाइम पे हमको बड़ा मैसिव मूवमेंट देखने को मिलता है, तो उस टाइम पे हमको Event Based Stop Loss लगाना पड़ेगा। फिर सर्जिकल स्ट्राइक्स और वॉर हो गया, ये ऐसा कुछ हो गया, तो ये सारे मेजर इवेंट्स हैं। और कुछ नए भी हो सकते हैं जो हमने अभी तक कभी सुने नहीं है शायद, जैसे Covid nineteen was a new one which we heard first time in twenty twenty, right. So ये हो गया मेजर इवेंट्स। अब माइनर इवेंट्स में क्या होता है, क्वार्टरली रिजल्ट्स जो हर क्वार्टर आता है, फिर मॉनेटरी पॉलिसी जो हर महीने आती है, और I I P data, Fed meets, government announcement, ये कुछ ना कुछ चलते रहता है। तो ये मेजर माइनर इवेंट्स है। माइनर इवेंट्स पे मैं अपनी पोजीशंस अगर थोड़ी बहुत कम करूंगा, एडजस्ट करूंगा, नहीं भी कर सकता हूँ, बट मेजर इवेंट्स पे मेरे को कुछ तो एक्शन लेना पड़ेगा। अगर मेरे पास अच्छा खासा पोजीशन है, स्पेशली अगर प्रॉफिट हो रहा है तो उसको Trailing Stop Loss या Time Stop Loss से मैं एग्जिट करूंगा। सो ये हो गया event based stop loss, right. <clears throat> Then monetary exits. Monetary, ये short term trader you should do this, आपको करना ही पड़ेगा, आप करना ही चाहिए, राइट। उसमें क्या होता है कि you can use monetary targets. Weekly पंद्रह बीस हजार मिला, खत्म स्टोरी, ट्रेड ओवर, या दुकान बंद कर दो, बस खत्म हो गया अपना टारगेट। मंथली 75,000, 1 लाख अगर आपका टारगेट है, जो भी है, this is just random numbers, it can be 20,000 for you, it can be 20 lakhs for you, doesn't matter, right. So monthly monetary targets, fix percentage target, जैसे मुझे लगा कि मेरा स्टॉक पांच टका चल गया, दो परसेंट इंट्राडे में है तो दो परसेंट, swing trading है तो चार पांच परसेंट, Positional Trade है तो दस से पंद्रह परसेंट, कभी कभी बीस परसेंट, ये हो गया मेरा टारगेट हो गया। जैसे मैंने बताया बैंक निफ्टी का ट्रेड है, इस, इस वीडियो के नीचे मैं बैंक निफ्टी के ट्रेड की लिंक लगाऊंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वो वीडियो बिल्कुल देखें ताकि आपको पता चलेगा कि एग्जिट का क्या इंपॉर्टेंस है, right. So that's this thing. So those are the uh, fixed percentage based trading which you should do, especially अगर आप short term trader हो तो, right? So that's, that's one thing. Then there is something called a psychological stop loss. What is psychological stop loss? कभी-कभी होता है कि पोजीशन बहुत है हमारे पास, बट सडनली घर में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, कुछ फैमिली इशू चल रहा है, किसी की हेल्थ अच्छी नहीं है और किसी की डेथ हो गई है, या आपको ठीक नहीं लग रहा है, आप फीवर में हो, बुखार में हो, आपको कोविड हो गया, या आप लॉकडाउन, मतलब प्रेशर है, mentally you are not strong. अगर हम देखो कि ये जो गेम हम खेल रहे हैं which is trading is a game, right, it's all about the, the numbers. And game में क्या होता है कि अगर आप फिट नहीं हो, जैसे समझो क्रिकेट में अगर आपकी एक छोटी उंगली में भी फ्रैक्चर है तो you are said unfit to play because you can't bat. वैसा ही this is a mind game, ये माइंड से गेम, गेम खेलते हैं। अगर माइंड ठिकाने पे नहीं है तो आप इसको ट्रेड नहीं कर सकते हो, बराबर डिसीजन नहीं लोगे आप। क्यों? क्योंकि आपका माइंड ठिकाने पे नहीं है because of illness और any other problem, right. So at that time you think कि अभी मेरे फैमिली में इशू चल रहा है, मेरे को वो रिजॉल्व करने के बाद मैं फिर से पोजीशन बनाऊंगा, अभी मैं एग्जिट कर लेता हूँ, क्योंकि अगर प्रेशर में कुछ डिसीजन लिया वो गलत भी हो सकता है, लाखों का नुकसान हो सकता है या जो भी आप लेवल पे ट्रेड कर रहे हो, तो Psychological Stop Loss. और कभी-कभी ये भी होता है कि हम कंटिन्यूअसली ट्रेड करते हैं, राइट, बैक टू बैक रोज रोज ट्रेड करते हैं, तो थोड़ा एक बर्नआउट हो जाता है, मतलब हम फोकस नहीं कर पाते, तो उस टाइम पे भी आप साइकोलॉजिकली फिट नहीं हो, तो समझो कि आपने एक हफ्ता ब्रेक ले लिया, एक, एक दस दिन के लिए छोड़ दिया trading, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। मैं बोलता हूँ आपको, मेरे को आपको लगता है अरे दस दिन ट्रेड कैसे ट्रेड करेंगे, कुछ नहीं होता है, मार्केट किधर भी नहीं जाएगा, ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा फिर ऊपर जाएगा, आपको कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी मिलेगा, बट मेंटली आप फिट नहीं हो तो आपको ट्रेड नहीं करना चाहिए, भले बाकी लोग कमाए, भले मार्केट ऊपर चला जाए। So you need to follow the psychological stop loss also. So this are the different types of stop losses which we discuss, right? So I hope you enjoyed this. I give my heart to this video and I know this is so important. आपको मालूम है कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आपको लगता है कि जो मैं सिखाता हूँ या मैं जो, अ, अ, दिखाता हूँ आपको और ये, अ, टूल्स और टेक्निक्स, और आपको लगता है कि आसान है और आप कर सकते हो और आपसे आपको मुझे मेरी जो स्टाइल है टिच-, अ, सिखाने की अच्छी लगती है, सिंप्लिसिटी जो हमारा मकसद है, तो आप, मैं आपको एक इनवाइट करना चाहूँगा ABCT में, एनीबडी कैन ट्रेड, जो अभी जल्दी हो रहा है। और अगर आप उसमें हिस्सा ले रहे हो तो नीचे लिंक लगी होगी। तीन तरह के टिकट्स है। एक छोटा सा इन्वेस्टमेंट आप मेरे साथ करके देखो, अगर आपको ये सारी ट्यूसडे टेक्निकल टॉक पसंद है या जो भी मैं वीडियोस करता हूँ, तो एक छोटा सा इन्वेस्टमेंट होगा आपका, बट तीन दिन का इवेंट सुबह नौ बजे से लेके शाम को छह बजे तक, तीन दिन में आपकी पूरी trading पे जो परसेप्शन, जो आपका माइंडसेट है वो चेंज हो जाएगा। क्योंकि ये तीन दिन खाली trading की बात नहीं करते हम, माइंडसेट पे, गोल्स पे, आपका विजन पे, आपकी जो प्रोग्रामिंग है उसके ऊपर। और इसमें हमारे साथ बड़े-बड़े की नोट स्पीकर्स आ रहे हैं। और मैं मिलूंगा अगले ट्यूसडे टेक्निकल टॉक के लिए, तब तक के लिए good luck and good trading.